हेलो एवरीवन, मैं हूं अल्पना। हमारे चैनल AlpanaMaushmi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूं तिल गुड़ के लड्डू। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में काफ़ी स्वादिष्ट। इसे सर्दियों में खाने से गर्मी का एहसास होता है। तो फिर चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसे आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। लड्डू बनाने के लिए हमें चाहिए तिल। तो तिल लिया है मैंने 2 कप। अगर आप इसे ग्राम में मेजर करें तो यह 500 ग्राम है, यानी कि आधा केजी। तो मैंने यह सफ़ेद तिल लिया है। यह आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। आप इसे किसी भी ग्रॉसरी स्टोर से ले सकते हैं। तो हमारा तिल यहाँ पे बिल्कुल साफ़ है। अगर आपको इसमें ज़रा से भी गंदगी दिख रही हो तो आप इसे अच्छी तरह साफ़ कर लें। तो मैंने यहाँ पे 2 कप तिल डाल दिया है। अब इसे हमें रोस्ट करना है। तो पहले मैं इसे रोस्ट करूँगी मीडियम फ्लेम पे। जब एक बार पैन अच्छी तरह गर्म हो जाए फिर हमें फ्लेम को लो कर देना है। तो इसे हमें इस तरह से लगातार चलाते रहना है ताकि तिल कहीं से भी जले नहीं। अगर तिल जल गया तो फिर बहुत अच्छा लड्डू बनेगा नहीं, इसमें तीखेपन का स्वाद आ जाएगा। तो ये देखिए धीरे धीरे तिल का जो कलर है वो चेंज होने लगा है, पर अभी यह अच्छे से रोस्ट हुआ नहीं है। अब हमें इसे इत्मीनान से रोस्ट करना है इस तरह से लगातार चलाते हुए। तिल हमारा यहाँ पे अच्छे से रोस्ट हो गया है। अब मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया है। पर ऑफ करने के बाद आप इसे बिल्कुल भी ना छोड़ें, इसे लगातार इस तरह से चलाते रहें, या फिर आप चाहो तो इसे आप अलग बर्तन में डाल सकते हो। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है तिल से। तो इसकी यही पहचान है, जब तिल में एक बार अच्छे से खुशबू आने लगे तो आप समझ जाना कि हमारा जो तिल है अच्छे से रोस्ट हो गया है। मैंने इसे अलग बर्तन में निकाल लिया है। अब हमें मूंगफली को भूनने हैं, तो मैं इसमें मूंगफली भी डाल रही हूँ। तो यह कच्चा मूंगफली है, ये लिया है मैंने आधा कप। फ्लेम को मैंने मीडियम कर दिया है। पहले हमें मूंगफली को मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करना है। जब एक बार यह चटकने लगे तो फिर हम फ्लेम को लो कर देंगे। तो ये देखिए इसमें भी बढ़िया सा कलर आने लगा है, पर हमारा मूंगफली भी रोस्ट हुआ नहीं है। इसके दाने आप देख रहे होंगे कुछ कुछ फट से गए हैं, तो इसका मतलब मूंगफली रोस्ट होना शुरू हो गया है। अब हमारा मूंगफली अच्छी तरह पक गया है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। और जब एक बार यह अच्छे से ठंडा हो जाए तो इसका जो छिलका है उसे हमें हटा लेना है। ठंडा होने के बाद छिलका बहुत ही आसानी से हट जाता है। और इसके मैंने 2 टुकड़े कर लिए हैं। तो चलिए इसे साइड में रख देते हैं। अब चलते हैं चाशनी बनाने के प्रोसेस में। चाशनी के लिए मैंने लिया है यहाँ पे 1 कप गुड़।
तो जितना मैंने तिल लिया है उसका हमें आधा गुड़ लेना है। तिल मैंने लिया है 500 ग्राम, तो गुड़ लिया है मैंने यहाँ पे 250 ग्राम के करीब। और तिल में मैं मूंगफली भी डाल रही हूँ, तो इतना जो गुड़ है सफिशिएंट है। अब आप चाशनी दो तरीके से बना सकते हैं, आप इसे बिना पानी के भी बनाएं या फिर पानी डालकर। तो मैं इसे पानी डालकर बना रही हूँ। बिना पानी डाले हुए चाशनी तो बहुत जल्दी बन जाता है, पर जो गुड़ है अच्छी तरह पिघलता नहीं है, मेल्ट नहीं होता है। बिना पानी डाले हुए चाशनी बहुत ही जल्दी पक जाता है। तो मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप पानी डाल दिया है और ये देखिए गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए और पकाना है, जब तक इसमें एक अच्छा सा तार ना आ जाए। इसमें मैं डाल रही हूँ घी एक टेबल स्पून फ्लेवर के लिए। घी डालने से जो तिल का लड्डू है काफ़ी चिकना हो जाता है और बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं बनता है। तो आइए चेक कर लेते हैं हमारा चाशनी तैयार हुआ है या नहीं। यह लगभग तैयार हो गया है और ये देखिए इसमें एक तार बन रहा है, इसका मतलब हमारा चाशनी तैयार है। पर इसे हम कुछ सेकंड के लिए और पका लेंगे। जब इस तरह का झाग आ जाए तो ये हमारा चाशनी तैयार हो गया है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब हम फ्लेम को ऑन नहीं करना है, नहीं तो जो हमारा चाशनी है वो जल जाएगा। फ्लेम ऑफ करने के बाद ही हमें इसमें तिल ऐड करना है। तो एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इस प्रोसेस को आपको बहुत ही फास्ट रखना होगा। अगर आपने ज़रा से भी देरी कर दी तो फिर जो हमारा चाशनी है ठंडा हो जाएगा, फिर इससे जो लड्डू बनाना है बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो हमें यहाँ इस प्रोसेस को बहुत ही फास्ट रखना है। तो एक बार पहले इसे मिक्स कर लेते हैं और आप बहुत ही सावधानी से लड्डू बनाएं क्योंकि यह काफ़ी गर्म है इस समय पे। तो हमें ठंडा होने का वेट नहीं करना है। तो मैंने इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी हमारा जो मिक्सचर है काफ़ी गर्म है। तो लड्डू बनाने से पहले आप अपने हाथों को पानी से ग्रीस ज़रूर कर लें, ऑयल बिल्कुल भी ना लगाए। तो हमें इस इस तरह से दबाते हुए गोल करना है। तो ये देखिए एक हमारा लड्डू बनकर तैयार हो गया है। हमें बहुत ही जल्दी जल्दी काम करना है। अगर आपका मिक्सचर जो है ठंडा हो गया हो तो आप इसे गैस पर डालकर हल्का सा गर्म कर लें, तो जो गुड़ है वो पिघल जाएगा। पर हमें फ्लेम को बहुत ही लो रखना है।
तो मैंने इस तरह से सारे लड्डू बना लिए हैं और ये जो लास्ट वाला बच रहा है इसे बनाने में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैंने उसे थोड़ा सा गर्म कर लिया। तो ये हमारा लड्डू बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही बढ़िया टेस्टी लड्डू बना है। आप भी इसे ट्राई करें। आप इसे महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। होप सो आपको हमारा ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें बेल आइकन के साथ, लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।